सो दोस्तों, ये है एक मॉडिफाइड बजाज पल्सर जिसको यान्स कस्टम ने कस्टमाइज़ किया है और इस बाइक के जो कस्टमाइजेशन कॉस्ट है वो 20 से पच्चीस हज़ार ही के आसपास ही है। और यहाँ पे जो मटेरियल यूज़ किया गया वो बेसिकली रिसाइकल मटेरियल का इस्तेमाल करके यूज़ किया गया है और आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छा वर्क है, काफ़ी नीट एंड क्लीन वर्क है। और यहाँ पे बहुत सारे जितने भी पार्ट्स हैं, जैसे इसका टैंक हो, यामा आर एक्स हंड्रेड का फ्यूल टैंक लिया गया है और हेडलाइट वगैरह आप लोग सब कुछ यहाँ पे देख सकते हैं। मतलब पुराने पुराने जितने भी पार्ट्स हैं ना दूसरे दूसरे बाइक के, उन पार्ट्स का यूज़ करके इस बाइक को बनाया गया है। सो ये इस वीडियो से भी आपको डेफिनेटली काफ़ी सारे इंस्पिरेशन मिल सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग का बजट कम होता है। अगर आपका बजट कम है तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग इस स्टाइल में कस्टमाइजेशन यहाँ पे कर सकते हैं। और ये बाइक देखिए, सीरियसली एक क्लासिक स्टाइल की बाइक लग रही है, करेक्ट। स्पेशली जो इसका स्प्रिंग वाला जो सीट है, जो यूजुअली आपको बुलेट वगैरह में देखने मिलता है, लेकिन इस बाइक में भी आपको सेम स्टाइल की सीट मिला है, वो डबल सीट है और पीछे का सीट भी बुलेट स्टाइल का ही यहाँ पे सीट लगाया गया है। जैसे कि मैंने आपको वीडियो स्टार्टिंग बताया, इसका जो fuel tank Yamaha R X है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और ज़्यादातर CafeRacer, स्क्रैम्बलर सब में लगभग लगभग आपको ये फ्यूल टैंक देखने ज़रूर मिलेगा। उसके अलावा आप लोग यहाँ पे एग्जॉस्ट सिस्टम देखिए, वो भी यहाँ पे अपग्रेड किया गया। अब ये मुझे नहीं पता ये कौन सी बाइक का है, अगर आप सभी को पता है तो प्लीज़ आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि वो एग्जॉस्ट कौन सी बाइक का लगाया गया है। टायर्स हालांकि यहाँ पे बिल्कुल नए ब्रांड न्यू टायर्स हैं, फ्रंट एंड रियर दोनों ही टायर बिल्कुल ब्रांड न्यू लगाए गए हैं। फ्रंट की आप लोग एलईडी हेडलैम्प देखिए और जो यहाँ पे स्पीडोमीटर कंसोल है वो भी किसी दूसरी बाइक से लगाया गया है। मतलब एकदम क्लासिक टच दे रहा है बाइक देखने में। सीरियसली मुझे बहुत पसंद आया कि बीस पच्चीस हज़ार में भी इतना खूबसूरत, इतना नीट एंड क्लीन जो कि यहाँ पे यान्स कस्टम ने बनाया गया। उनकी मैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स अपने डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ, अगर आपको कुछ भी बाइक के बारे में पता करना है तो आप लोग उनसे डायरेक्टली यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ इसके टेल सेक्शन, टेल सेक्शन में आप लोग इंडिकेटर्स देख सकते हैं जो कि रॉयल एनफील्ड के मुझे लगते हैं शायद ये रॉयल एनफील्ड के इंडिकेटर्स हैं और फ्रंट वाले इंडिकेटर्स भी शायद उसी बाइक के यहाँ पे लगाए गए हैं। यहाँ पे हैंडल बार देखिए, काफ़ी ज़्यादा वाइड वाला हैंडल बार है और सीट देखिए काफ़ी कंफर्टेबल सीट देखने में भी लग रही है, जो डायमंड स्टिचिंग है। और साइड प्रोफाइल से गाड़ी देखिए किस तरह से देखने में लग रहा है। फ्रंट की जो असेंबली है, फ्रंट फेंडर देखिए कितना नीट एंड क्लीन वर्क है और यहाँ पे जो साइड पैनल छोटा सा बैटरी बॉक्स जैसे बना है ये भी बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। और पीछे में आपको छोटा सा फेंडर देखने में मिल जाएगा। इस बाइक का कलर स्कीम देखिए, जैसे ऊपर में जो ब्लूइश कलर किया है और नीचे वाला जितने भी पोर्शन है वो कम्प्लीटली यहाँ पे ब्लैक कलर से पेंटेड है, पूरी ब्लैक ही, जैसे इसका रिम्स भी ब्लैक है, इसका सस्पेंशन सेटअप भी ब्लैक है, हैंडल बार भी ब्लैक है, इंजन हो गया, एग्जॉस्ट हो गया, एग्जॉस्ट रैप हो गया, सब कुछ यहाँ पे टोटली ब्लैक है। और आ, जो फ्यूल टैंक में हम लोग लाइनिंग देख सकते हैं किस तरह से वाइट कलर की यहाँ पे लाइनिंग भी दी गई है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। करेक्ट साइड वर्क, साइड प्रोफाइल से देखेंगे तो गाड़ी आपको ज़्यादा अच्छे से यहाँ पे समझ में आएगी। इसका जो पीछे का फ्रेम है वो टोटली कट करके बिल्कुल स्ट्रेट किया है, जैसे देख सकते हैं किस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट पाइप यहाँ बनाया है, उसके ऊपर ये सीट बैठाई गई है। और यहाँ पे आप फ्यूल टैंक और सीट के बीच में थोड़ा सा यहाँ पे गैप भी आपको देखने में मिल जा रहा होगा। पीछे में आपको सपोर्ट के लिए भी यहाँ पे दिया हुआ है हैंडल जैसे ताकि आप उसको पकड़ पाएँ। और ये गाड़ी डबल सीटर है, दो लोग उसको चला सकते हैं। हालांकि मुझे लगता है कि अगर यहाँ पे बिल्कुल एकदम स्ट्रेट सीट होता तो शायद ये बाइक और भी ज़्यादा अच्छी लग सकती थी। और आप सभी का क्या राय है, आप सभी लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। अगर मैं अपग्रेड के बारे में सीरियसली बात करूँ, अगर इसकी जो हेडलैम्प थोड़ी और छोटी होती और थोड़ा बहुत क्लिप ऑन हैंडल बार लगाते और पीछे का सीट अगर थोड़ा सा काउल के स्टाइल में बनाते तो ये मुझे लगता है एक परफेक्ट CafeRacer स्टाइल में कस्टमाइजेशन हो सकता था। हालांकि जैसे मैंने बताया बजट अलग अलग होता है, तो बजट के अकॉर्डिंग ये वन ऑफ द बेस्ट आपको देखने में लगेगा। सो, आप लोग बताइए यार, आप सभी लोग को ये 20 से पच्चीस हज़ार वाली बाइक कस्टमाइजेशन का वीडियो कैसा लगा? क्योंकि मुझे लगता है ये अभी तक one of the cleanest, one of the neatest bike है। अगर कम बजट में आप लोग कस्टमाइजेशन का सोच रहे हैं तो आप लोग देख सकते हैं किस तरह से आप किसी भी दूसरे बाइक का हैंडल बार यूज़ कर सकते हैं, फ्यूल टैंक दूसरे बाइक का इस्तेमाल कर सकते हैं, टायर्स हो गया, एग्जॉस्ट हो गया। और आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी मिक्सचर है बाइक का और उसका जो एंड रिजल्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। और सीरियसली काफ़ी अच्छा वर्क यहाँ पे यान्स कस्टम ने किया है, क्योंकि साइड प्रोफाइल से आप लोग गाड़ी देखिए, पीछे का जो डुअल स्पोर्ट्स वाले यहाँ पे जो टायर्स हैं थोड़ा बहुत ग्रूव्स निकले हुए हैं, ये भी देखने में बहुत अच्छा है। और पीछे का फेंडर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा छोटा यहाँ पे लगाया गया है, एकदम रेट्रो क्लासिक स्टाइल की बाइक है और सीरियसली बहुत ही अच्छा यहाँ पे वर्क यान्स कस्टम ने किया, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को कैसा लगा प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये बाइक पसंद आई ना तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हैं। अगर बाइक पसंद नहीं है तो वीडियो को प्लीज़ डिसलाइक कर दीजिएगा। और कमेंट सेक्शन तो हमेशा ही आप सभी लोग के लिए ओपन है। आप सभी लोग अपना प्लीज़ राय एंड फीडबैक देना इसमें मत भूलिएगा कि आप सभी को ये बाइक कैसी लगी। और प्लीज़ आप लोग बजट के अकॉर्डिंग सोच के आप लोग प्लीज़ कमेंट करिएगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोग बहुत ही उल्टा पुल्टा कमेंट करते हैं। तो प्लीज़ आप लोग बजट को सोच के कमेंट करिएगा। अगर आपका कम बजट है तो कम बजट में इससे ज़्यादा अच्छी शायद आप मोटरसाइकिल नहीं देखी होगी। काफ़ी सारी चीज़ आपको इस बाइक से भी सीखने मिला ही होगा। सो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ। अगर आप अगर इस चैनल में नए हैं तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल में आप सभी को काफ़ी सारे बाइक कस्टमाइजेशन के ऊपर बहुत सारे वीडियोज़ डालता हूँ। लगभग लगभग मैंने बहुत सारी बाइक्स के कस्टमाइज के वीडियो मैंने अपलोड किए हैं। आप लोग प्लीज़ मैं एक बार मेरा चैनल विजिट कर लीजिएगा, आपको पसंद आए तो ही सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वरना यहाँ पे कंपलसरी सब्सक्राइब करना नहीं है। और ये वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया तो प्लीज़ हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। और जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है वो होने वाला है एक मॉडिफाइड बजाज बॉक्सर 150 के ऊपर, वो भी आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे पसंद आने वाला है। So thanks for watching, enjoy.